Hello friends, welcome to Mithilanchal Express. दोस्तों, मिथिलांचल एक्सप्रेस के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम थर्ड चैप्टर के ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम थर्ड चैप्टर से संबंधित ऐसे सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न का डिस्कशन करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और अगर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते हैं तो हम 100% कह सकते हैं कि आपके एग्जाम में इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, क्योंकि कंप्लीट शुरू से लास्ट एक एक कंसेप्ट को देखते हुए इसके सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आज देखने वाले हैं। तो ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेते हैं, चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। दोस्तों, क्या है कि इस चैप्टर से संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपको आएगा उसके लिए कुछ आपको कंसेप्ट भी होना चाहिए। विदाउट कंसेप्ट आप जो है डायरेक्ट अगर ऑब्जेक्टिव बनाते हैं या फिर पढ़ते हैं तो आप कहे जाएंगे कि आप रट रहे हैं। लेकिन अब आप अगर कुछ कंसेप्ट को समझ के चलते हैं तो आप बिना रटे हुए कंसेप्ट के तौर पे किसी भी ऑब्जेक्टिव को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं कि आखिर इस चैप्टर के सभी प्रश्न को बनाने के लिए कौन सा ऐसा कंसेप्ट है जो आपको पढ़ना बेहद ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आपको बता दें, जैसा कि आप देख रहे हैं सारणी, ये जो टेबल बना हुआ है, इस टेबल को अगर आप इस छोटे से टेबल को ऐसा अच्छा से अगर आप समझ लेते हैं, ध्यान में रख लेते हैं, तो इस चैप्टर के जितने भी ऑब्जेक्टिव आएंगे आप आसानी से उसे सॉल्व कर सकते हैं। और इसको याद करने से, इसको समझ लेने से आपका ऑब्जेक्टिव तो ठीक होगा ही होगा, साथ ही साथ आपका बहुत सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इससे संबंधित आता है जिसको आप आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या खास है इस टेबल में रखा हुआ। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं टेबल इधर कर, क्रम संख्या लिखा हुआ है रैखिक समीकरण युग्म। और आपको बता दें कि इसमें दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के बारे में पढ़ना है। तो आप देख रहे हैं इसमें समीकरण का उदाहरण ले लिए हैं, इसमें अनुपात का तुलना लिए हुए हैं, अनुपात का, और इसके बाद अनुपात की तुलना देखिए कि वह अगर एग्जाम में पूछा जाता क्या है, एग्जाम में ये पूछा जाता है कि प्रतिच्छेदी ग्राफ अगर होगा, ग्राफ कैसा होगा, अगर प्रतिच्छेदी होगा, ग्राफ किस प्रकार का होगा, प्रतिच्छेदी, तो आपको पूछा जाता है कि उसका हल कितना होगा। तो आप देख रहे हैं कि जिस ग्राफ का जो हल है, जिस ग्राफ का अगर जो ग्राफ प्रतिच्छेदी होता है उसका केवल एक हल होता है, और उस प्रकार के ग्राफ को हम लोग संगत कहते हैं। अगर इसका ग्राफ आप देखना चाहेंगे तो देखिए इसका ग्राफ जो होता है कुछ इस टाइप का होता है, प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं, दो प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं। आपको बता दें कि दो चर वाले रैखिक समीकरण से जो ग्राफ बनते हैं वो एक ऐसा बनता है जो एक रेखा दूसरे रेखा को प्रतिच्छेद करता होता है, और एक ऐसा बनता है कि एक ही रेखा दूसरे रेखा के ऊपर ओवरलैप करता है, यानी कि एक रेखा पर ही दूसरा रेखा आप कह ले तो वो आश्रित रहता है। इसके बाद तीसरा टाइप का जो ग्राफ आपको देखने को मिलता है इस चैप्टर के अंदर, वो इस टाइप का बनता है, इसको कहते हैं प्रतिच्छेदी। जैसा कि आप देख रहे हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं। इसके बाद ये होता है, इसको हम लोग संपाती रेखा के नाम से जानते हैं। तो अभी आपको सभी हम बताएंगे कि कब जो है ग्राफ प्रतिच्छेदी होगा, कब संपाती होगा और समांतर कब होगा। देख लीजिए ये जो ग्राफ होता है वो समांतर ग्राफ कहलाता है। तो तीन टाइप के ग्राफ होते हैं, वो तो आप देखें। आखिर इस टेबल से हमें क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा। आप जो है अगर इस तीन बातों को नहीं भी ध्यान रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ से लेकर के इस सभी तीन चार बातों को याद रखना आपको बहुत ही ज़रूरी है। ये तो एग्जाम्पल के तौर पे है, ये तो एग्जाम्पल है और एक चीज़ का एग्जाम्पल तो हज़ारों हो सकता है, लेकिन मेन कंसेप्ट जो है आपका वो ये है। आपको पूछा जाता है कभी-कभी इस टाइप से क्वेश्चन, तो ये आप देख लीजिए, अगर अनुपात का तुलना, किसका तुलना, अनुपातों की तुलना अगर क्या होगा, ए वन बट्टा ए टू बी वन बट्टा बी टू के बराबर नहीं होगा। जिस समीकरण के अनुपात का तुलना जो होगा वो ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू के बराबर नहीं होगा, वो समीकरण कैसा कहलाएगा, वो समीकरण जो होगा वो उसका ग्राफी निरूपण जो होगा वो प्रतिच्छेदी रेखाएं होंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं प्रतिच्छेदी ग्राफ इस प्रकार का होता है। तो अगर ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं हो तो उसका ग्राफीय निरूपण जो होगा वो प्रतिच्छेदी रेखाएं होगी। उसके बाद उसका ग्राफ आप देख रहे हैं, एग्जाम्पल के तौर पे आपको हम ग्राफ भी दिखा दिए हैं कि प्रतिच्छेदी रेखा कैसी होती है। इसके बाद प्रतिच्छेदी रेखा का जो बीजगणितीय निरूपण, यानी कि इस रेखा के मदद से जो हमें हल प्राप्त होगा वो कितना हल होगा, तो वो केवल और केवल कितना हल होगा, एक हल, केवल एक हल होगा। और प्रतिच्छेदी ग्राफ जो होता है वो क्या कहलाता है, संगत कहलाता है। एग्जाम में आपको पूछ सकता है कि प्रतिच्छेदी ग्राफ होता है, पहला ऑप्शन संगत, दूसरा ऑप्शन असंगत, तीसरा ऑप्शन आश्रित संगत और चौथा ऑप्शन कोई नहीं। तो आपको याद रखना होगा कि जितने भी प्रतिच्छेदी ग्राफ होते हैं, प्रतिच्छेदी रेखाएं होते हैं, उससे हमें, हमें एक हल मिलता है और वो संगत होता है। इसके बाद बात करते हैं दूसरे पे, दूसरा टाइप, दूसरा जो है टाइप का जो आपका ग्राफ बनता है उस पर अनुपात के तुलना को देखिए। एग्जाम्पल हम दे दिए हैं कि देख लें, देख रहे हैं सबका ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू और सी वन बट्टा सी टू का वैल्यू क्या है, सभी का बराबर है। बराबर है इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू और सी वन बट्टा सी टू सभी के सभी यहाँ पे क्या है, बराबर है। जब कभी भी इस तरह का एक्सप्रेशन आएगा जिसमें तीनों अनुपात का तुलना सेम होगा तो उसका जो ग्राफीय निरूपण होगा वो संपाती रेखाएं होंगी। यानी कि संपाती रेखाएं किसे कहते हैं, एक ही रेखा के ऊपर दूसरा रेखा अगर लाई करे, ओवरलैप करे, उसी पे आश्रित हो तो हम कहेंगे उसे संपाती रेखाएं। और संपाती रेखा से हमें जो हल मिलेगा वो अनेक, जो अपरिमित रूप से अनेक हल मिलेंगे। कहेंगे सर ये अनेक हल क्या होता है, आपको बता दें हल क्या होता है। किसी भी रेखा के मदद से हल क्या होता है, कोई रेखा दूसरे रेखा को जितने जगह पे टच करेगी, प्रतिच्छेद करेगी, वो उसका हल कहलाता है। इस तरह का जो समी रेखा होगा और उसका जो हल होगा, एक ही देख रहे हैं कि एक जगह पे मिल रही दोनों रेखा, तो एक जगह पे मिला तो कितना हल देख रहे हैं, एक जगह पे मिलने वाले केवल एक हल। और इस रेखा का संपाती का अनेक हल होता है क्योंकि ये दोनों रेखा अनेकों जगह पे टच कर रही है, अनेकों जगह पे क्या हो रही है, मिल रही है। इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे कि संपाती रेखा का जो हल होगा, सॉल्यूशन होगा, अपरिमित रूप से अनेक हल। और इस तरह के रेखा को आश्रित संगत कहा जाता है। किस तरह का रेखा कहा जाता है, आश्रित संगत। इसके बाद इसके बाद आता है तीसरा नंबर का। तीसरा नंबर में अगर ए वन बट्टा ए टू बराबर होगा बी वन बट्टा बी टू के, और बी वन बट्टा बी टू अगर सी वन बट्टा सी टू के बराबर नहीं हो तो ग्राफीय निरूपण जो होगा उस टाइप के समीकरण का वो होगा समांतर। जैसा कि आप देख रहे हैं समांतर जो है, समांतर रेखाएं कैसी होती हैं, जिस दोनों के बीच हमेशा सेम गैप हो उस दो रेखाओं को हम लोग समांतर रेखा कहते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है। और समांतर रेखा से कोई हल नहीं आता। हमें समांतर ग्राफ प्राप्त जब कभी भी होगा तो उस ग्राफ से हमको x और y का कोई वैल्यू नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि इसमें क्या होता है कि एक ये दोनों रेखाएं कभी भी टच नहीं करती हैं एक भी जगह पे, और जब टच नहीं करेगा तो हमारा जो हल होता तो वो तो टचिंग पॉइंट को ही हम हल कहते हैं, और टचिंग पॉइंट इसमें मिलेगा ही नहीं, इसका मतलब इसका कोई हल नहीं होगा। और दोस्तों आपको बता दें कि समांतर रेखा जो होती है वो हमेशा असंगत होती है। असंगत मतलब ये कभी संग नहीं आती है, एक संग नहीं होती, हमेशा अलग-अलग रहती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, असंगत कहते हैं। तो अब आपके एग्जाम में इस टेबल से, इस कंसेप्ट से क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, हम उस क्वेश्चन को डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए कि इससे क्वेश्चन कैसे आएगा। छोटा-छोटा क्वेश्चन पूछता है कि समांतर रेखाएं होती है कैसा, तो आप बोलेंगे असंगत, या फिर समांतर रेखाओं का हल कितना होता है, तो क्या बोलेंगे, कोई हल नहीं। अगर पूछा जाता है कि आश्रित संगत जो रेखाएं होती है, जो ग्राफ होता है, उसका कितना हल होता है, अपरिमित रूप से अनेक। तो दोस्तों चलते हैं कि इस पर आधारित आपका क्वेश्चन कैसे बनेगा, किस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस टेबल से आएगा। अगर कोई लोग इसका जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं या फिर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। चलिए हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कि किस टाइप का जो है ऑब्जेक्टिव जो है बन सकता है इस पे। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है वो ये है कि रैखिक समीकरण का आलेख कैसा होता है। दोस्तों आपको बता दें कि रैखिक समीकरण यानी कि जिसका पावर एक हो, और इसमें हम पढ़ भी रही हैं, रहे हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण। आपको बता दें कि रैखिक समीकरण नाम से ही स्पष्ट है, रैखिक समीकरण, तो इसका आलेख यानी कि ग्राफ जो होगा वो हमेशा एक रेखा होगा। रैखिक समीकरण नाम से ही स्पष्ट है, रैखिक समीकरण यानी कि रैखिक समीकरण का जो आलेख होगा यानी कि ग्राफ जो होगा वो हमेशा एक सीधी रेखा होगा। तो देख रहे हैं इसका जो ऑप्शन है, पहला है वक्र रेखा, दूसरा है परवलयाकार, तो आप और तीसरा सरल रेखा। तो आपको बता दें कि रैखिक समीकरण का जो ग्राफ होता है वो हमेशा क्या होता है, सरल रेखा। परवलयाकार के बारे में आप जान ले कि परवलयाकार जो होता है वो दो जो है ये द्विघात समीकरण का जो है ग्राफ होता है परवलय के आकार का। जैसे इसका जो है आप इस टाइप का देखते होंगे, इस टाइप का, ये सब इस टाइप का जो ग्राफ होता है इसको परवलयाकार कहा जाता है। और दो घात वाले समीकरण का जो आलेख होता है वो परवलयाकार होता है। लेकिन हमारा आंसर ये नहीं है, हमारा आंसर है रैखिक समीकरण, क्योंकि पूछा जा रहा है रैखिक समीकरण का आलेख कैसा होता है। तो याद रखें नाम से ही स्पष्ट है रैखिक, और रैखिक मतलब रैखिक मतलब सरल रेखा। अगला क्वेश्चन है कि असंगत समीकरण के युग्म का कितना हल होता है। आपको बता दें दोस्तों कि असंगत समीकरण का जो युग्म होता है उसका जो ग्राफ होता है वो होता है समांतर। और समांतर के बारे में आपको बता दें कि इसका कोई हल नहीं होता है, एक भी हल नहीं होता है, क्योंकि हल प्राप्त करने के लिए हमें ग्राफ का मिलना किसी न किसी पॉइंट पे मिलना एकदम बेहद ज़रूरी होता है। और समांतर ग्राफ में आप देख ही रहे हैं कि ग्राफ, दोनों ग्राफ एक दूसरे से कहीं भी टच नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या होगा कि असंगत समीकरण के युग्म का जो है हल होगा वो होगा कोई हल नहीं, यानी कि जो समीकरण असंगत होगा उसका कितना हल होगा, कोई हल नहीं। असंगत का जो ग्राफ होता है कैसा होता है देख ही रहे हैं आप, एक जो है समांतर रेखा होती है। इसके बाद संपाती समीकरण के युग्म का डॉट डॉट हल होता है, यानी कि संपाती का कैसा होगा। आपको बता दें कि संपाती होता क्या है। संपाती आपको पहले बता चुके हैं कि जब एक समी एक रेखा दूसरे रेखा से क्या करे, ओवरलैप करता है, उस पर आश्रित होता है, तो इस टाइप के ग्राफ को हम संपाती कहते हैं। और इसका जो मीटिंग पॉइंट है ये अनेकों बिंदु पे एक दूसरे से मिल रहा है और इसीलिए इसका अनेक हल होगा। तो आपका सही जो आंसर है इसका कि संपाती समीकरण के युग्म का हल होता है वो कितना हल होगा दोस्तों? संपाती समीकरण का हमेशा और हमेशा अनेक हल होगा। क्वेश्चन नंबर चार जो है वो पूछ रहा है कि निम्न में से कौन x माइनस दो वाई, निम्न में से कौन x माइनस दो वाई बराबर जीरो तथा तीन एक्स प्लस चार वाई, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस का हल है। तो बता दें आपको कि शॉर्टकट में एक मिनट में आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अगर यहाँ से हम लेते हैं समीकरण एक से तो x बराबर हमारा जो वैल्यू होगा वो प्लस दो वाई, क्योंकि x बराबर प्लस दो वाई हो जाएगा। और x का मान दो वाई जो है, ये दो वाई अगर इस समीकरण में रखते हैं x के जगह पे, तो यहाँ जो हमको वैल्यू मिलेगा वो थ्री इंटू और x का वैल्यू टू वाई, तो two y plus four y बराबर दस होगा। और तीन दूना छः वाई प्लस चार वाई और बराबर दस, और दस छः वाई और चार वाई जो होगा वो दस वाई बराबर कितना होगा दोस्तों दस, और दस का दस यानी कि y का वैल्यू आपको कितना आया वन, और y का वैल्यू अगर आप यहाँ रख देते हैं तो x बराबर दो गुने y यानी कि x बराबर आपका वैल्यू होगा दो, यानी x बराबर दो और y बराबर वन। तो देख लीजिए कौन सा ऑप्शन आपका सही है, x बराबर दो और y बराबर वन। इस तरह से आपका फर्स्ट ऑप्शन क्या है इसका करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच जो है, रैखिक समीकरण युग्म x प्लस दो वाई बराबर पाँच तथा तीन एक्स प्लस बारह वाई बराबर दस का डॉट डॉट हल होगा। यानी कि कोई समीकरण दे दिया गया है और आपको बताना है कि इसका कितना हल होगा। आपको अनुपात का तुलना करना होगा। समीकरण है x प्लस दो वाई बराबर पाँच और दूसरा समीकरण है तीन एक्स प्लस बारह वाई बराबर दस। इसको एक मानिए, इसको दो मानिए। अगर हम अनुपात की तुलना करते हैं ए वन बट्टा ए टू, तो ए वन का वैल्यू है एक और ए टू का वैल्यू है तीन। इसके बाद बी वन का जो वैल्यू है वो दो है और बी टू का जो वैल्यू है वो बारह है। इसके बाद पाँच बाई दस, दो एक का दो, दो छक्के बारह, पाँच एक का पाँच, पाँच दूनी दस, एक बट्टा तीन और एक बट्टा छः और एक बट्टा दो। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू का जो वैल्यू है वो सेम नहीं है, क्योंकि एक बट्टा तीन एक बट्टा छः के कभी भी बराबर नहीं हो सकता है। और जब इस तरह का कभी भी स्थिति प्राप्त होता है तो हम कह सकते हैं कि उस प्रकार के रैखिक समीकरण का जो हल होगा वो एकल हल होगा। एकल मतलब केवल एक, केवल एक हल के लिए जो अनुपात का जो तुलना होता है वो होता है ए वन बट्टा ए टू जो है नहीं बराबर होता है बी वन बट्टा बी टू के, यानी कि एन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं होगा। ये क्या है उससे आपको कोई मतलब नहीं है, बराबर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, उस पर हमको फोकस नहीं करना, फोकस करना रहता है ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू पे। अगर ये बराबर नहीं हो उस स्थिति में हमारा एकल हल होता है, एकल मिस होता है केवल एक। अगला है के के किस मान के लिए समीकरण इतना यानी कि x प्लस दो वाई बराबर सात तथा दो एक्स प्लस के वाई बराबर चौदह संपाती होगा। संपाती जो है आपको बताना है कि ये दोनों समीकरण के के किस मान के लिए संपाती होगा। आपको बता दें कि यहाँ जो है समीकरण एक है, एक समीकरण है x प्लस दो वाई बराबर सात और दूसरा है दो एक्स प्लस के वाई बराबर चौदह। और संपाती होने के लिए आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर भी देख रहे हैं सात का सात, सात दूना चौदह, सात का सात, सात दूना चौदह, एक बट्टा दो यहाँ आ रहा है। और यहाँ भी देख रहे हैं एक्स का वैल्यू एक है और ए वन का वैल्यू एक है और ए टू का जो वैल्यू है टू है, यानी कि यहाँ भी एक बट्टा दो आ रहा है, यानी आपको यहाँ भी एक बट्टा दो आना चाहिए। तो यहाँ दो है तो इसका दो गुना ले लीजिए, यानी कि के का वैल्यू अगर चार हम कर देते हैं, के का वैल्यू कितना कर देते हैं चार, तो दो एक का दो आधो दूना चार, यानी कि के का जो करेक्ट वैल्यू होगा वो क्या होगा चार। तब यहाँ पे एक बट्टा दो, एक बट्टा दो और एक बट्टा दो, यानी कि सभी सभी के क्या हो रहे हैं बराबर। क्या होता है आपको संपाती दर्शाने के लिए क्या होगा, दोनों समीकरण दे दिया जाएगा और ये पूछा जाए कि संपाती कब होगा, तो संपाती कब होता है, संपाती जो ग्राफ होता है वो इस तरह का होता है, एक ही रेखा पे ओवरलैप करता हुआ। और संपाती के लिए जो कंडीशन है वो ये है कि ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू और सी वन बट्टा सी टू सभी सभी के बराबर होंगे। तो ऐसा कंडीशन लाने के लिए यहाँ पे हम चार रखेंगे तभी संभव है। इस तरह आपका सी ऑप्शन बिल्कुल जो है करेक्ट होगा चार। इसके बाद निम्न में कौन दो चर वाले रैखिक समीकरण का व्यापक रूप है। दोस्तों आपको बता दें दो चर वाले रैखिक समीकरण का जो व्यापक रूप होता है वो होता है A x plus B Y plus C बराबर जीरो। और ये जो आप देख रहे हैं A x square plus B x plus C बराबर जीरो, वो है द्विघात समीकरण का और ये द्विघात बहुपद का है। A x square plus B x plus C ये द्विघात बहुपद का है और ये है द्विघात समीकरण का, और ए एक्स प्लस बी जो होता है वो रैखिक बहुपद का होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है प्रतिच्छेदी ग्राफ होता है, यानी कि प्रतिच्छेदी ग्राफ कैसा होता है, संगत होता है कि असंगत होता है कि आश्रित संगत होता है। आपको बता दें प्रतिच्छेदी ग्राफ जो होता है वो इस टाइप का होता है, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करता है। और प्रतिच्छेदी संगत है कि असंगत, आप देख लीजिए एक पॉइंट पे तो ये संग आ रहा है, मतलब क्या है संगत है। एक भी पॉइंट पे अगर साथ साथ दिखेगा तो क्या कहलाएगा संगत।
तो प्रतिच्छेदी ग्राफ हमेशा किस प्रकार का होगा? संगत। इस तरह से ए ऑप्शन इसका आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको इस बार भी पूछा गया है 2018 के एग्जाम में। तो देखते हैं कि इसका जो है रियल जो है ऑप्शन कौन सा सही है। कहता है के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स माइनस वाई माइनस तीन बराबर जीरो और दो के एक्स प्लस सात वाई माइनस पाँच बराबर जीरो का एकमात्र हल होगा। दोस्तों एकमात्र हल कब होता है? जब ग्राफ प्रतिच्छेदी प्राप्त हो। जब ग्राफ कैसा प्राप्त हो? जब किसी दो समीकरण का ग्राफ अगर प्रतिच्छेदी होगा उसी स्थिति में केवल और केवल एकमात्र हल होता है। और आपको बताना है कि यहाँ पर जो हमको इस दोनों समीकरण को ऐसा बनाना है कि केवल एकमात्र एक हल आना चाहिए, यानी कि प्रतिच्छेदी ग्राफ बनना चाहिए। तो उसके लिए के का मान क्या लेना है, क्या ले के का मान की क्या हो जाए, दोनों जो है उसका हल एक आवे, दोनों समीकरण का हल कितना आना चाहिए, केवल एक। दोस्तों बता दें कि ये जो दो के एक्स, दो के एक्स प्लस सात वाई और माइनस पाँच बराबर जीरो है, इसका तो अनेकों तरीका से आप सॉल्व कर सकते हैं, बड़े बड़े मेथड है, लेकिन कुछ नहीं आपको करना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव की तरह सॉल्व सॉल्व कीजिए। जैसा कि क्वेश्चन में एक्स और वाई का वैल्यू दे दिया है, तो एक्स वाई का वैल्यू दे दिया तो क्या कीजिए, आप ऑब्जेक्टिव बना रहे हैं, सिंपल करने का काम करेंगे, एक्स वाई का वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। तो एक्स वाई का जो वैल्यू पुट करेंगे तो एक्स का वैल्यू है वन, यानी कि दो के और एक्स का वैल्यू वन, तो वन से गुना करने पे कोई फर्क नहीं, तो वन को हटाइए, यानी कि एक से दो के को गुना करेंगे दो के प्लस सात वाई, और वाई का जो वैल्यू है माइनस वन है, माइनस वन, तो सेवन को माइनस वन से गुना करेंगे माइनस सेवन और माइनस पाँच बराबर जीरो। अब आप के का मान निकाल लीजिए, दो के वो जो होगा दो के माइनस सात माइनस पाँच जो होगा वो माइनस बारह बराबर जीरो, और इस तरह दो के बराबर जो है माइनस बारह उस साइड जाएगा तो प्लस बारह और दो छक्के बारह, इस तरह हम जो कह सकते हैं कि छः का वैल्यू क्या होगा के। इस तरह आपका करेक्ट जो ऑप्शन है वो क्या है, सी नंबर एकदम करेक्ट ऑप्शन है। दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो हल्का भी अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे अभी नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब के लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही।